Hi friends, welcome back to my channel women's health talk. और यहाँ पर हम बात करते हैं वुमेंस के हेल्थ से रिलेटेड टॉपिक्स पर। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं फिर से चेस्ट पेन के बारे में। तो चेस्ट पेन के बहुत सारे रीजंस हैं जिन पर पूरी वीडियो मैंने बनाई हुई है, लेकिन अगर आपको उनमें से कोई भी सिम्टम आपको मैच नहीं कर रहे हैं, चेस्ट पेन हो रहा है और उसका रीज़न नहीं पता चल रहा है, तो वो उसका एक रीज़न होता है कोस्टोकोन्ड्राइटिस। तो कोस्टोकोन्ड्राइटिस क्या होता है, आज हम इस पर बात करेंगे और जानेंगे कि ये क्या होता है और इसके लिए क्या ट्रीटमेंट किया जा सकता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। और वीडियो शुरू करने के पहले हम बता देते हैं आज के प्रोडक्ट के बारे में।
तो फ्रेंड्स, ये है आज की ब्यूटीफुल सी ये साड़ी और ये है कांजीवरम साड़ी जो कि आपको दिया है सेमी बनारसी वेविंग सिल्क पर और ओरिजिनल बेस्ट क्वालिटी है और इसकी कीमत है बारह सौ पचास रुपये। तो ये डिजाइनर ब्लाउज इसके साथ में आपको मिल जाता है और पूरी ऐसी हैवी साड़ी है जो कि आप किसी भी फंक्शन में पहनेंगे तो बहुत ही सुंदर लगने वाली है। जो और ये आपको इंस्टाग्राम पर अवेलेबल है, आप चाहे तो इसे ले सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। ए वन साड़ी है, क्वालिटी बेस्ट है, आप चाहें तो इसे एक बार ट्राई कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपको ये प्रोडक्ट कैसा लगा है? अगर अच्छा लगा है और आप इसे लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। तो चलिए आज हम बात कर रहे हैं कोस्टोकॉन्ड्राइटिस क्या होता है। कोस्टोकॉन्ड्राइटिस एक बहुत ही आम समस्या है, लेकिन जब होती है तो इसको पता लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो सकता है, हो जाता है और ये कोई ख़तरनाक चीज़ नहीं होती है। अगर आपको चेस्ट में पेन होता है और आपको इसका समझ में नहीं आ रहा है कि ये दर्द क्यों है, तो ये इसका एक रीज़न कोस्टोकॉन्ड्राइटिस होता है। कोस्टोकॉन्ड्राइटिस का मतलब है हमारी पसलियों में होने वाली सूजन। तो ये 40 साल की अधिक महिलाएं होती हैं उनको अक्सर देखने को मिलता है। और ये हमारी जो सूजन होती है तो जो पसलियों का जो जॉइंट होता है उस जगह पे ये सूजन आ जाती है। जब ये सूजन होती है तो हमें यहाँ पर दर्द फील होता है, तो इसे हम कहते हैं कोस्टोकॉन्ड्राइटिस। और इसके लिए आपको आ, कुछ दवाएं दी जाती हैं या फिर सूजन को कम करने के लिए आप सिकाई भी कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, जो कोस्टोकॉन्ड्राइटिस होता है वो क्या होता है कि हमारी जो कार्टिलेज होती है उसको स्टर्नम से जिस जगह पे जोड़ती है वहाँ पर सूजन आ जाती है। और ये बिना डॉक्टर के भी आ, मतलब आपको इसके लिए कोई ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक हो जाती है। तो इसमें जब दर्द होता है तो ऐसा लगता है जैसे कि आपको हार्ट अटैक आ रहा है, क्योंकि ये उसी जगह पे होता है। और इसको इसके लिए जो परीक्षण किए जाते हैं वो होता है आपके एक्सरे कराया जा सकता है, ईसीजी किया जा सकता है और ब्लड टेस्ट किया जा सकता है। तो इनसे वो कंफर्म करते हैं कि आपको कॉस्टोकोनड्राइटिस की समस्या है या नहीं। तो ये आपकी छाती पर होती है, इसलिए महिलाओं को अक्सर समझ में नहीं आता कि उनका जो पेन है वो ब्रेस्ट में हो रहा है या उनकी पसलियों में हो रहा है। तो ये इसके होने के कारण पता नहीं है, लेकिन कुछ कारण जो सामने आए हैं वो ऐसे है जैसे कि आपकी कोई भारी चीज़ उठा लेते हैं या फिर आपको चोट लग जाती है। तो इसकी पहचान आप कैसे कर सकते हैं? तो इसकी पहचान के लिए आपकी पसली और छाती की हड्डी के बीच में दर्द होता है, जहाँ पर जॉइंट होता है और ये दर्द बहुत ज़्यादा होता है। हिलने डुलने और सांस लेने पर यह दर्द बढ़ता है। अगर आप हल्की सांस लेते हैं तो कम होता है और गहरी सांस लेते हैं तो ये बढ़ जाता है। ये एक ही जगह पर दर्द रहता है, अधिकतर बाईं तरफ होता है, लेकिन समय के साथ साथ ये दोनों हिस्सों को प्रभावित कर देता है। अगर सूजन बढ़ती है तो ये दर्द भी बढ़ जाता है। सूजन होने पर इसे टीनेट सिंड्रोम कहते हैं और दर्द पीठ, पेट, आपकी बाजू, कंधे तक फैल सकता है। तो ये इसके साथ साथ में आपको जिस जगह पर दर्द है वहाँ पर रेडनेस आ सकती है, फूला हुआ लग सकता है और कई बार इसमें इन्फेक्शन हो जाता है तो पस भी हो जाता है। अब अगर आपको ऐसा कुछ है तो फिर आपको कुछ चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए। तो आपको थोड़ा सा डाइट का ध्यान रखना है, आपको ऐसी चीज़ें लेनी है जो आपको स्वेलिंग को बढ़ावा ना दें, विटामिन युक्त सा भोजन चीज़ें भोजन में शामिल करनी है, शराब और मांस और तली हुई चीज़ों से आपको परहेज़ करना है। इसके साथ में आप छोटी मोटी एक्सरसाइज कर सकते हैं, स्ट्रेचिंग कर सकते हैं। अगर आपको इन्फेक्शन हो रहा है तो जल्दी से जल्दी आपको इसका इलाज कराना चाहिए और आपको थोड़ी थोड़ी देर में आराम भी करना चाहिए और भारी सामान आपको नहीं उठाना है, मेहनती काम नहीं करना है, क्योंकि इनसे आपका जो दर्द है वो बढ़ जाएगा, सूजन बढ़ जाएगी। तो जितना ज़्यादा वहाँ प्रेशर होगा उतनी ज़्यादा आपको दिक्कत होगी। अब हम बात कर लेते हैं किन कंडीशन में आपको डॉक्टर से मिलना है। आपको सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है, आपकी छाती में जकड़न है, तेज़ बुखार है, इन्फेक्शन फैल रहा है, पीप पड़ गई है, रेडनेस आ गई है, पसलियों में सूजन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, लगातार दर्द हो रहा है, साथ में उल्टी आ रही, पसीने आ रहे हैं, हाथ में दर्द हो रहा है, आप कोई छोटा से छोटा काम भी नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए।
तो आई होप आपको वीडियो की जानकारी पसंद आई होगी। जी जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यदि आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट्स करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।